आप सबसे पहले फॉलो करें बेटा कॉस्ट ऑफ कैपिटल, लिवरेज और capital structure. Self written notes are always better as compare to anything else. बाद में आपके पास समय कम है, उस समय सिर्फ रिवीजन पे फोकस कर रहेगा रादर देन क्वेश्चन करने पर। You have a limited time, तो उस टाइम का बेस्ट और ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन करना है जिससे अपन 90 प्लस का टारगेट करें। हाय चैम्प्स, मैं आपका दोस्त सीए सुनील आप सबके सामने आ गया हूं FM की स्ट्रेटेजी लेकर सितंबर 24 एग्जाम के लिए। बच्चा पूरी स्ट्रेटेजी हमने दो पार्ट्स में बांटी है। सबसे पहले आपका स्टडी प्लान एंड सेकंड आपका बेटा रिवीजन प्लान। तो अपन इस स्ट्रेटेजी में पूरा डिस्कशन करेंगे आपको स्टडी कैसे करना है एंड then revision का क्या शेड्यूल होना चाहिए। Alright, let's begin the game. तो बेटा सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे स्टडी प्लान की। तो स्टडी प्लान में बेटा सबसे इंपॉर्टेंट है चैप्टर का सीक्वेंस, भाई हमें किस तरीके से फॉलो करना है। तो दोस्तों मेरा रिकमेंडेड रहेगा आप सबसे पहले फॉलो करें बेटा कॉस्ट ऑफ कैपिटल, लिवरेज और कैपिटल स्ट्रक्चर। पहले आप ये तीन चैप्टर्स बेटा कंप्लीट करें, ये हमारी कैपिटल से रिलेटेड सारे पॉइंट्स आ जाते हैं। Then you have to complete with the working capital, cash management और रिसीवेबल्स, ये हमारा सेकंड पार्ट रहेगा बेटा। Then उसके बाद हम एक बड़ा chapter that is investment decisions के पास चलेंगे and then finally dividend decision and ratio, and last में बेटा आपके पास रहेगा थियोरी का चैप्टर जो हमारा है chapter number 1 and chapter number 2। तो बेटा ये आपका सीक्वेंस रहना चाहिए हमारे FM पार्ट के लिए। और SM के अंदर बेटा सीक्वेंस हम लाइन में फॉलो करेंगे, that is chapter number 1 to 5। इसी सीक्वेंस में मैंने आपको सारी की सारे पढ़ाए हुए हैं, क्लासेस दी हुई है, इंटरलिंकिंग बनाई हुई है, ठीक है बेटा। तो ये तो पहले हमारे पास डिस्कशन हो गया बेटा हमारे सारे के सारे करिकुलम का। अब दोस्तों इसके अंदर कुछ कुछ बातें हम आपके साथ करते हैं। बेटा पहले मैं आपके पास SM की बात करता हूं। I will first talk about SM। दोस्तों SM में आपको मैं आपके लिए मैंने क्लास में बेटा सारे के सारे नोट्स राइटिंग में करवाए हैं। सो, मैंने अपनी क्लास में बेटा सारे नोट्स लिखवाए हैं, बनवाए हैं आपके लिए। Obviously self written notes are always better as compare to anything else, क्योंकि बेटा ये हमारे लिए अपनी लैंग्वेज में लिखे हुए, अपने हाथ से लिखे हुए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होते हैं फॉर our exam. जो बच्चे कहते हैं नहीं सर मुझे तो ये नहीं करने हैं, कोई बात नहीं बेटा, ये हमारे मैंने जो आपको नोट्स दिए हैं उसी का समराइज्ड फॉर्म है, तो आप इनको बुक में से भी मार्क करके अपने लिए नोट्स वहां से भी तैयार कर सकते हैं। दोनों ही ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, बट I would recommend कि आप अपने हाथ से लिखें, that would be a better option.
आते हैं बेटा FM पार्ट पर। बेटा FM पार्ट के अंदर आपको क्या करना है, सबसे पहले जब भी आप कोई चैप्टर करेंगे तो बेटा उस चैप्टर में आपको हर क्वेश्चन पे सेल्फ नोट्स लिखनी है। सेल्फ नोट्स का मतलब है दोस्तों उस पॉइंट में या उस पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या नई बात आई या इस क्वेश्चन में क्या नया टेक्निकल पॉइंट आया, ये दोनों के दोनों बातें आपको अपने आप लिखनी है। Once you start noting it down तो बेटा एग्जाम में ये सेल्फ नोट्स एग्जाम से जस्ट पहले जब आप रिवीजन करते हैं आ, या आप नॉर्मल रिवीजन करते हैं उस समय ये बहुत ज्यादा हेल्पफुल आपके पास होते हैं। सो ये आपके बाद के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, बट इनको लिखना स्टार्टिंग से पड़ता है ताकि बाद में अपने को दिक्कत ना आए। फर्दर जो रिपीटिटिव नेचर के क्वेश्चंस हैं क्लास वर्क और होमवर्क में बेटा उनको आप मार्क कर लीजिए कि भाई ये सिमिलर है क्वेश्चन नंबर इसकी तरह विद अ स्मॉल डिफरेंस, और वो डिफरेंस वहां लिख लीजिए। तो आपकी बुक बेटा भर दीजिए, यस आपकी बुक बच्चा भर दीजिए ताकि वो बुक आपसे खुद बात करे, ले भाई यहां पर ये था, यहां पर ये था, तब आता है असली मजा। तो आपको बेटा रिपीटिटिव क्वेश्चंस को मार्क करना है, ये हमें बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे जब हम अपनी रिवीजन के समय काम करेंगे। सो, अब आपको पहले तो चैप्टर का सीक्वेंस क्लियर हो गया। अब एक इंपॉर्टेंट बात, जैसे ही आप एक पर्टिकुलर चैप्टर कोई कंप्लीट करते हैं, लेट से आपने बेटा SM का चैप्टर नंबर वन कंप्लीट करा, तो भाई मेरा रिकमेंडेशन है उसी समय उसके पास्ट ईयर क्वेश्चंस, उसी समय उसके आरटीपी एमटीपी के क्वेश्चंस, स्टडी मॉड्यूल के क्वेश्चंस और एमसीक्यू बेटा साथ साथ कवर करिए, कोई बाद का ऑप्शन मत रखिए। मैंने जो आपको बुक प्रोवाइड करवाई है या नोट्स दिए हैं बेटा उन सब में आरटीपी एमटीपी के लेटेस्ट टेक्निकल क्वेश्चंस जो आपके पास रिपीटेटिव नेचर के नहीं है, प्लस जो आपके एमसीक्यूज है वो सब कवर्ड है। बट बाकी बच्चों को मैं रिकमेंड करूंगा बेटा जैसे ही एक चैप्टर कंप्लीट होता है उस चैप्टर के बेटा past year questions, RTP, MTP, study module साथ साथ कवर कर लीजिए, क्योंकि बेटा बाद में कभी समय ही नहीं मिलेगा। बाद में आपके पास समय कम है, उस समय सिर्फ रिवीजन पे फोकस कर रहेगा रादर देन क्वेश्चन करने पर। तो इसलिए हर चैप्टर के साथ साथ उसके साथ ही सारी चीजें निपटा दीजिए। प्लस बेटा अगर मैं FM की बात करूं तो FM में बेटा हर चैप्टर की थ्योरी भी उसी समय करनी है। लेट्स से मैंने लिवरेज का टॉपिक पढ़ा, लिवरेज के सारे न्यूमेरिकल कंप्लीट कर लिए। अब बेटा लिवरेज की जो थ्योरी आपको बुक में गिवन है वो रीड करिए, साथ साथ उसके जो एमसीक्यू है वो भी कंप्लीट करिए।
बाद का कोई लफड़ा नहीं चाहिए बाबू, सब कुछ अभी के अभी एक साथ करते चलिए, क्योंकि बेटा बाद में समय बहुत कम है आपके पास सितंबर के लिए। You have a limited time, तो उस टाइम का बेस्ट और ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन करना है जिससे अपन 90 प्लस का टारगेट करें। और देखो बेटा, हर सब्जेक्ट में कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन भी रहेंगे, इजी भी रहेंगे, मिड लेवल, तो सारे क्वेश्चंस आइडेंटिफाई पहले से कर लीजिए ताकि रिवीजन के समय ऐसा ना हो सिर्फ आसान आसान करा और कॉम्प्लेक्स में गड़बड़ कर गए ना, सारे क्वेश्चन पहले से आइडेंटिफाई। तभी बोला repetitive question identify, self notes बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये आपका बेटा सबसे पहले स्टडी प्लान की बात हो गई। अब बात करते हैं दोस्तों हमारे रिवीजन प्लान की कि रिवीजन को कैसे स्केड्यूल करना है। तो बच्चा रिवीजन के लिए मैंने आपके लिए दो रिवीजन का पैटर्न बना दिया। आप चाहो तो बेटा तीन रिवीजन में भी इसे बांट सकते हो, बट दो रिवीजन तो मस्ट है मेरे हिसाब से। पहली रिवीजन में बेटा आपको सबसे पहले कॉन्सेप्ट पे फोकस करना है और जो क्वेश्चन आपने पढ़ते हुए आइडेंटिफाई करे कि यार ये थोड़ा ना कॉम्प्लिकेटेड है या इसमें कुछ टेक्निकल पॉइंट था, बेटा उन क्वेश्चंस को I would recommend आप सॉल्व करें। ये लगभग हर चैप्टर में 20 से 25% होनी चाहिए। मतलब लेट सपोज अगर एक चैप्टर में आपके पास बेटा 10 क्वेश्चन है तो उसमें से कम से कम 2 या 3 क्वेश्चन अपने हाथ से सॉल्व करने हैं। I just give you a reference 20 to 25% का। तो बेटा ये आपको पहली रिवीजन में करना है। सेकंड रिवीजन में हमारे पास समय काफी कम होगा, तो मैं ये मानता हूं बेटा तीन, अ, एक महीना आपके पास है जिसमें आपके पास 3 सब्जेक्ट है करने को ग्रुप 2 के, तो 10 डेज फॉर ईच, तो अपन बोल सकते हैं 7 और 3 डेज का बेटा ब्रेकअप यहां कर देते हैं। तो पहले में 7, दूसरे में 3। यहां पर बेटा 10 से 15% क्वेश्चन आप राइटिंग से करेंगे, कॉन्सेप्ट पर फोकस और क्वेश्चंस को गो थ्रू करेंगे। एक दो क्वेश्चन आप कर पाए तो उसको जरूर करिए। मिनिमम एक क्वेश्चन बेटा हर चैप्टर से आपको करना है, सो that उस चैप्टर पे फ्लो आपका बना रहे। अब ये हो गया बेटा रिवीजन प्लान का पार्ट। दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट बातें। दोस्तों सबसे पहले आपको प्लान इस तरीके से करना है कि ये जितना स्टडी वाला पार्ट है जो आप पहली बार पढ़ रहे हैं, this should get over by last 31 July. तो 31 जुलाई तक बेटा आपका ये वाला सारा काम कंप्लीट होना चाहिए, इससे आगे नहीं जाना चाहिए। तो आपकी सारी classes should get over by 31 July. Further जब आप पहली बार पढ़ें सो मेक श्योर बेटा आप सिर्फ कॉन्सेप्ट को 1 या 1.25x पर देखें, ज्यादा ना बढ़ाएं, तो उससे क्या होगा, रिटेंशन बढ़ जाता है आपका कॉन्सेप्ट का।
पेपर में बेटा कॉन्सेप्ट पे बेस्ड क्वेश्चन आएंगे, हमेशा आए हैं, टेक्निकल आते हैं, कॉम्प्लेक्सिटी आती है। वहां से निकलने के लिए बेटा ये कॉन्सेप्ट है जो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाले हैं। सो, अपना फोकस कॉन्सेप्ट पर बहुत ज्यादा। इसके लिए आप रिवीजन मैराथन जो ऑलरेडी इस चैनल पे पड़े हैं बेटा उनका भी यूज कर सकते हैं। वहां पर शॉर्ट समय में हमने पूरा का पूरा टॉपिक आपके साथ कवर करा है, तो वो भी आप यूज कर सकते हैं कॉन्सेप्ट के रिवीजन के लिए। बट मेक श्योर बेटा कॉन्सेप्ट को अच्छे से रिवाइज करना है ताकि एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आए, इंस्टीट्यूट जैसा मर्जी टेक्निकल क्वेश्चन पूछ ले, we should be able to answer. I hope दोस्तों इट्स क्लियर। चलो, so I wish you all the best for your final preparation and let's rock it guys. इस टाइम 90 प्लस का टारगेट कर रहा है। ऑल द बेस्ट दोस्तों।